नमस्कार दोस्तों, वो कहते हैं ना, कौन कहता है हम झूठ नहीं बोलते, कौन कहता है हम झूठ नहीं बोलते, एक बार मेरी खैरियत पूछ कर तो देखो। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK by Pardeep sir पे। और बच्चों के बार बार कमेंट आ रहे थे, आज उसी के सभी बच्चों के जो कमेंट थे उनका आज मैं रिप्लाई करूंगा। कल रात को बिहार से आया था और कल प्यारे बच्चों <clears throat> मतलब फिर सिरसा में लाइब्रेरी की ओपनिंग में भी गया था कल, और पूरा दिन कल व्यस्त था, तो आज थोड़ी सी हेल्थ ठीक नहीं है, तो प्रॉपर कल से प्यारे बच्चों आपकी क्लासें हैं ना यूट्यूब पर मिलनी आपको शुरू हो जाएगी। ये एक इन्फॉर्मेशन वीडियो रहेगी कल से। और सबसे पहले आप सभी का हार्दिक धन्यवाद करता हूँ कि आपका परिवार साढ़े चार लाख का हो गया है, और ये मेरी बदौलत नहीं है, आप सबके प्यार की बदौलत है। और प्यारे बच्चों आज जो डाउट्स लेना चाहता हूँ, बच्चों के कॉमेंट आ रहे थे, एक तो हरियाणा पुलिस के रिजल्ट के बारे में आ रहे थे, एक कमेंट आ रहे थे ग्राम सचिव का एग्जाम पोस्टपोन्ड होगा या भर्ती रद्द होगी, ऐसे कमेंट्स आ रहे थे। दुर्गा शक्ति का एग्जाम 12 तारीख को होगा या नहीं होगा, उन्हीं सभी विषयों पर एक एक पर मैं बातें करना चाहता हूं। प्यारे बच्चों, अभी ना माननीय हमारे चेयरमैन साहब का खुद का बयान आया है कि कोई भी भर्ती है ना वो कैंसिल नहीं होगी। तो अभी तक जब तक ऑफिशियल कोई भी न्यूज़ नहीं आती तो आप किसी अखबार के चक्कर में मत पड़ना। तो प्यारे बच्चों, दुर्गा शक्ति का भी एग्जाम तय टाइम पर होगा, ग्राम सचिव का भी एग्जाम तय टाइम पर होगा। तो प्यारे बच्चों, अगर थोड़ा सा सपोज करो पंद्रह दिन बीस दिन आगे हो जाएगा तो टेंशन क्यों लेते हो? टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। बस आप है ना तैयारी रखना कि आपका जो दुर्गा शक्ति का है 12 दिसंबर को है। अगर 12 की बजाय प्यारे बच्चों 20 को हो गया, तैयारी 12 के हिसाब से कर ली तो कोई गुनाह तो नहीं हुआ। मैंने आज तक ऐसा कोई बच्चा नहीं देखा जो पढ़ते पढ़ते पागल हो गया हो, ऐसा कभी नहीं होता। तो तैयारी करते रहिए, कंटिन्यू तैयारी करते रहिए, आपका सिलेक्शन है, दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। और प्यारे बच्चों सबसे इंपॉर्टेंट है, कोई भी भर्ती प्रक्रिया रद्द नहीं है। अब बच्चे पूछ रहे हैं सर फीमेल कांस्टेबल के रिजल्ट आने में देरी क्यों है या मेल कांस्टेबल के रिजल्ट आने में देरी क्यों है? तो आपको मैं बता रहा हूं प्यारे बच्चों, इंटरनल स्क्रूटनिंग चल रही है। क्यों चल रही है? क्योंकि अभी तक जैसे मेल एसआई की ज्वाइनिंग नहीं करवाई है, उसमें ना 25 है फर्जी पाए गए हैं। इन दी केस ऐसे भी बच्चे पाए गए हैं जिन्होंने अपने पापा को जिंदे जिंदा होते हुए भी उन्होंने नो फादर के नंबर ले लिए है, फादरलेस के नंबर ले लिए है। तो मैं खुद को शर्म आती है यार, हम किस समाज का प्रतिनिधित्व करते हैं। एक खबर मैंने कल जैसे वो भी ऑडियो वायरल हुई थी, एक एसआई ने ना दहेज में क्रेटा कार मांगी थी। अरे हम किस समाज को प्रदर्शित करते हैं? मैं तो मेरे बच्चों से कहना चाहता हूं, आपको संस्कारी भी होना है। जॉब लगने का मतलब ये नहीं है कि आप मतलब सामने वाले से डिमांड करेंगे। तो वो प्यारे बच्चों, आपको एक सभ्य नागरिक भी बनना है। अगर आप मतलब मानते हो कि हमारी आपके सक्सेस में हमारा योगदान है, तो हम आपसे गुरु दक्षिणा मांग सकते हैं कि आप सभ्य नागरिक है, बनना किसी को भी सताना मत, किसी भी निर्दोष के साथ बुरा व्यवहार नहीं करना। और रही बात हरियाणा पुलिस का रिजल्ट है ना प्यारे बच्चों, दिसंबर के फर्स्ट वीक में आता नजर आ रहा है। फीमेल कांस्टेबल का रिजल्ट और मेल कांस्टेबल के लिए पीएसटी का रिजल्ट दिसंबर के फर्स्ट वीक में आता नजर आ रहा है। हो सकता है चार या पांच तारीख के आसपास आपको रिजल्ट देखने को मिल जाए। बस थोड़ा सा मतलब क्या होता है, जब भय दो ही इंसान को लगता है रिजल्ट आने वाला है, या तो जिसकी लास्ट भर्ती हो और या जिसने बहुत अच्छे से तैयारी कर रखी है। बीच वालों को कोई भय नहीं होता, उनका तो रिजल्ट एग्जाम देते ही आ जाता है। तो प्यारे बच्चों, जो साढ़े चार लाख सब्सक्राइबर हुए ना, उसके लिए ना एक स्पेशल अनाउंसमेंट आपके लिए रहेगी प्यारे बच्चों। अभी <laughs> सिर्फ दो दिन के लिए आप अच्छा लगे ना तो ग्राम सचिव का बैच है ना, लाइव बैच सात सौ निन्यानवे रुपए में और चार सौ निन्यानवे में ग्राम सचिव का आप रिकॉर्डेड बैच ले सकते हो। और ये लाइव है, सुबह आठ बजे से लेकर रात आठ बजे तक क्लासें रहेगी, बारह बारह क्लासें इसमें रहेगी। साथ में अब कंप्लीट हो जाएगा, साथ में पूरा का पूरा रिकॉर्डेड है, यानी सात सौ निन्यानवे में लाइव प्लस रिकॉर्डेड है, इसमें ओनली रिकॉर्डेड है। दुर्गा शक्ति का चार सौ उनचास रुपए में है। और प्यारे बच्चों मात्र सौ रुपए में ग्राम सचिव की टेस्ट सीरीज रहेगी। एक नंबर दे देता हूं, चौहत्तर नौ सौ अठहत्तर four double zero four seven पर। ये प्यारे बच्चों आप आज और कल है ना, दो दिन के लिए आप है ये देख सकते हो। अच्छा लगे तो देख लेना, अदरवाइज कोई जरूरी नहीं है। और मेरी कल, कल से आपके लिए प्रॉपर क्लासें शुरू हो जाएगी। और यही इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करनी थी। और तैयारी करते रहिए रनिंग वगैरह की, रिजल्ट किसी भी वक्त आ सकता है, क्योंकि रिजल्ट आने के बाद आपके पास टाइम नहीं बचेगा। ये इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करनी थी। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, लव you all.